हेलो फ्रेंड्स, unboxservice में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोग को aquarium fish bowl का सेटअप करना सिखाऊंगा और साथ ही साथ मैं आपको प्राइस बताते चला जाऊंगा कि आपको कौन सा सामान का कितना प्राइस है। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ में मेरा चैनल SCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी कम टाइम में मैं आपको सारे डिटेल्स कवर कर लूँगा। आप लोग देख सकते हैं इस तरह का ट्री आपको 10 से 20 रुपये में आ जाता है और ये साथ में आपको इसको निकाल के थोड़ा हल्का कर लेना है ताकि आपके fish bowl में स्पेस बन सके fish को रहने के लिए। आप लोग को ये स्टोन करीब मतलब केजी के हिसाब से आता है, बट आप लोग को ये मैं जितना भी इसमें डाल रहा हूँ वो आपको 20 से 25 रुपए में मिल जाएगा मार्केट में। और ये जो स्टोन होता है ये नेचुरल फिल्टर का काम करता है, आपको ये पानी को काफ़ी लंबे टाइम तक अच्छे बनाए रख-, रखता है, क्योंकि इसके अंदर कचरा सारा कलेक्ट हो जाता है। आपको मैं दूसरे वीडियो में द-, दिखाया हूँ कि इसके कितना कचरा होता है, आप लोग वो वीडियो पे जाके देख सकते हैं। और अगर आपका fish bowl के अंदर fish नहीं रह पा रहा है, वो बार-बार मर जा रहा है, तो उसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आप जाके देख सकते हैं। आपको मेरे चैनल पे काफ़ी तरह का वीडियो मिल जाएगा, आप लोग ज़रूर जाके देखें और SCRIBE करें। आप लोग ये मैं जो fish दिखा रहा हूँ goldfish, ये आपको करीब 50 से 60 रुपये पीस मिलता है। मैंने मार्केट में पता किया है, उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ। आपके नियर बाय शॉप में हो सकता है थोड़ा महंगा मिले, बट ये 50 रुपीज़ के करीब आ जाता है। अभी मैं इसके अंदर आपको दिख रहा होगा कि मैं एयर पंप लगा रहा हूँ। ये इस एयर पंप का मैंने वीडियो बनाया हुआ है, ऐसे मैं बता देता हूँ आपको, ये आपको 200 रुपीज़ के करीब मिल जाएगा। और जो पाइप और जो बबल्स वाला स्टोन है ये आपको 10 से 20 रुपये में मिल जाएगा। आप लोग एयर पंप को ज़रूर यूज करें, क्योंकि बिना एयर पंप के goldfish सर्वाइव नहीं कर सकती है, इसलिए ये बात को आप लोग ध्यान में रखें। आपको मैं दिखा देता हूँ किस तरह का ऑक्सीजन पंप होता है, इसे एयर पंप भी बोलते हैं। आप लोग देख सकते हैं इस तरह का होता है। अब मैं आपको एक बार चला के दिखा देता हूँ कि कितना अच्छा देखने में लगता है। आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, बबल्स के कारण काफ़ी लुक अच्छा हो जाता है। और आप लोग मैं देख सकते हैं कितना खाली खाली सा लग रहा है। इससे fish को काफ़ी हेल्प मिलता है डेवलपमेंट करने में और वो लंबे टाइम तक जीवित रहती हैं। इसलिए आप लोग ज़्यादा गैदरिंग मत कीजिएगा और देखने में भी मतलब फ्रेश लगता है। आप लोग ज़्यादा गैदरिंग कर देते हैं जिससे कारण आपका fish दिखाई नहीं पड़ता है, बस डेकोरेशन दिखाई पड़ता है। ये fish bowl जो आप देख रहे हैं ये लगभग 10 इंच का है। आपको इससे बड़े साइज़ के भी मार्केट में मिल जाएंगे, बट मैं इसका आपको प्राइस बता देता हूँ। आपको ये लगभग 100 से 150 रुपये के बीच में मार्केट में अवेलेबल है। आप लोग मार्केट में जाके ट्राई कीजिएगा, हो सकता है प्राइस में थोड़ा डिफरेंस आए, क्योंकि हर तरह के मार्केट में अलग-अलग प्राइस होते हैं। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को SCRIBE कर दीजिएगा, ताकि मैं इस तरह का वीडियो आपके लिए हमेशा लाता रहूँ। Thank you.